हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं आपके लिए daily current affair 18 july 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में अगर देखा जाए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो में अंत तक बने रहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं आज के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे नासा के चेपिया प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? तो नासा ने अगर देखा जाए, नासा जो हमारी यूएसओ की है, उसने एक अगर देखा जाए चेपिया प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। अब ये अगर देखा जाए तो ये करा है, अगर देखा जाए तो ये मंगल ग्रह के लिए करा है, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है मंगल। अब ये करा क्यों है? क्योंकि अगर देखा जाए मंगल पर एक मिशन भेजा जाएगा, अगर बात आती है 2030 तक, तो 2030 में जब इंसान मंगल ग्रह पर जाएंगे तो वहाँ पर उनका जीवन यापन कैसा होगा, तो उसी के लिए जो क्रू जाएगा उसकी हेल्थ के लिए, क्रू हेल्थ और उसकी परफॉर्मेंस अगर देखा जाए, जो परफॉर्मेंस होगी और जो वो एक्सप्लोरेशन एनालॉग, तो crew health and performance exploration and analogue इसकी फुल फॉर्म है छेपिया मिशन की। यानी मंगल ग्रह पर 2030 में जब इंसान जाएगा तो मंगल ग्रह पर उसका जीवन कैसे होगा, तो उसके लिए एक पूरी सिमुलेशन अगर देखा जाए यहाँ पृथ्वी पर करी जाएगी। और ये यूएसए जो अमेरिका है वहाँ के ह्यूस्टन में ये पूरा एक मंगल सिमुलेशन तैयार किया जाएगा जहाँ पर ये लोग अपना प्रैक्टिस कर सकें। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये नासा का मिशन है और मंगल ग्रह के लिए। और मंगल की अगर बात करें तो मंगल अगर देखा है, मंगल को लाल ग्रह भी कहते हैं और इस पर मीथेन गैस की अधिकता है, इस कारण मीथेन गैस को मार्स गैस भी कहते हैं। और इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। और डीमोस हमारा सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। और मंगल और बृहस्पति के बीच में उल्का पिंड की पेटी भी पाई जाती है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में चौथी बार राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल करने वाले पॉल कागमे का संबंध किससे है? तो अगर देखा जाए पॉल कागमे ये चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं। अब चौथी बार जो राष्ट्रपति बने ये बने रवांडा के, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है रवांडा। अब यह यहाँ पर 99% अगर देखा जाए तो 99% वोट से जीत गए। और इनका एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य है क्योंकि रवांडा में इन्होंने गृह युद्ध जो चल रहा था तो गृह युद्ध को अगर देखा जाए समाप्त करवाया था, इसीलिए इनका नाम काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और रवांडा अगर देखा है अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, जिसकी राजधानी है किगाली। तो रवांडा की राजधानी क्या है? किगाली। और किगाली समझौता अगर देखा जाए आपसे पूछा जाए किससे संबंधित है, तो ये ओजोन संरक्षण से संबंधित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में एशियाई हाथी को हर्पीज वायरस के लिए दुनिया का पहला टीका कहाँ लगाया गया है? तो एशियाई हाथी है और उसको एक वायरस है हर्पीज़ वायरस। अब हर्पीज़ वायरस आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे अगर देखा एबोला वायरस होता है, जिसमें अगर देखा है जो इंसानों को प्रभावित करता है, इंसानों के जो आंतरिक अंग होते हैं उनमें ब्लडिंग होने लगती है, यानी रक्त निकलने लगता है। सेम ऐसे ही हाथियों में एक वायरस है हर्पीज़ वायरस, और हाथियों के जो आंतरिक अंग होते हैं उसमें रक्त बहना शुरू हो जाता है। तो उसी के लिए एक टीका लगाया गया है, और ये टीका कहाँ लगाया गया है? ये लगाया गया है यूएसए में, यानी अमेरिका। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अब ये जो एशियाई हाथी है, ये अगर देखा जाए इसका नाम है टेस, टेस एशियाई हाथी, तो इसको टेस नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा अगर देखा जाए हाथी, हाथी भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु है, जिसे 2010 में ये दर्जा दिया गया था। और भारत में अगर देखा हाथियों के संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 1992 में शुरू किया गया था। और अगर आप इसमें एक क्वेश्चन और याद रखें, अंतर्राष्ट्रीय हाथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को मनाया जाता है। और अगर बात आती है सफ़ेद हाथियों का देश किसे बोलते हैं, तो सफ़ेद हाथियों का देश थाईलैंड को बोलते हैं। तो ये सभी क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में यूएसए ने वर्ष 2026 में किस देश में लंबी दूरी की मिसाइलें तैनात करने की घोषणा की है? तो यूएसए का एक समूह है जिसका नाम है नाटो। अब नाटो अगर देखा जाए तो नाटो की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। और वर्तमान में इसमें कुल कितने देश शामिल हैं? तो इसमें वर्तमान में बत्तीस देश शामिल हैं। और अगर बात करें इसके जो अध्यक्ष बनने वाले हैं वो कौन बनेंगे अगले? मार्क रूटो अगर देखा इसके अगले अध्यक्ष बनेंगे। और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है ब्रुसेल्स में। तो ये सभी बातें आपको नाटो की याद रखनी है। और इस बार नाटो का जो सम्मेलन हो रहा है वो हो रहा है वॉशिंगटन में। अब वॉशिंगटन डीसी में इसका सम्मेलन हुआ है। अब वॉशिंगटन डीसी में इसका जो सम्मेलन हुआ है तो यहीं पर एक जो बैठक हुई है उसमें कहा गया है कि यूएसए 2026 से जो जर्मनी है तो जर्मनी में लंबी दूरी की मिसाइलें तैनात करेगा। तो यानी अगर देखा है जर्मनी में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है जर्मनी में। और कब तक करेगा? 2026 तक। और ये अगर देखा जाए यहाँ पर क्रूज़ मिसाइलें तैनात करेगा। क्रूज़ मिसाइल का मतलब ये होता है दागो और भूल जाओ, ये फायर एंड फॉरगेट के सिद्धांत पर काम करती है। और जो मिसाइल का नाम है उसका आपको नाम भी याद रखना है, टॉम हॉक क्रूज़ मिसाइल, ये आपको ध्यान रखना है। तो क्रूज़ मिसाइल यानी दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पे काम करती है। और भारत के पास में भी अपनी एक क्रूज़ मिसाइल है जो दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज़ मिसाइल है, ब्रह्मोस, और ये हमने रशिया के साथ मिलकर बनाई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और जर्मनी अगर देखा है, जर्मनी में जो सबसे ऊंचा पद होता है वो होता है चांसलर का, और यहाँ के जो चांसलर हैं वो हैं आलोफ स्कॉल्फ। तो इनका नाम भी याद रखना है, आलोफ स्कॉल्फ। अगर देखा जाए तो ये जर्मनी के चांसलर हैं, और ये जर्मनी का जो चांसलर वाला पद होता है ये सर्वोच्च पद होता है, जैसे हमारे यहाँ भारत में राष्ट्रपति का पद होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में पैंतालीसवां अंतरिक्ष अनुसंधान समिति कॉस्पर का वैश्विक सम्मेलन कहाँ प्रारंभ हुआ? तो कॉस्पर अगर देखा जाए तो कॉस्पर की अगर हम बात करें तो कॉस्पर जो होता है वह है कमेटी फॉर, जो हमारी कमेटी होती है कमेटी फॉर स्पेस रिसर्च, तो इसको शॉर्ट में बोलते हैं कॉस्पर, और हिंदी में अगर बोला जाए तो इसे बोलते हैं अंतरिक्ष अनुसंधान समिति। अब इसका जो सम्मेलन होता है हर दो साल में अगर देखा जाए एक बार होता है, और अब इस बार जो सम्मेलन हो रहा है ये हो रहा है दक्षिण कोरिया में, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है दक्षिण कोरिया। और दक्षिण कोरिया में एक शहर पड़ता है बुसान, तो यहाँ अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसका सम्मेलन का आयोजित हो रहा है और ये हर दो साल में एक बार होता है। और अगली बार जो होगा वो होगा 2026 में, और 2026 में जो होगा वो होगा इटली में, और इटली में एक जगह है फ्लोरेंस, तो फ्लोरेंस अगर देखा इटली में 2026 में अधिवेशन होगा, इस बार दक्षिण कोरिया में हो रहा है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ अगर देखा है कौन से नंबर की बैठक हो रही है, पैंतालीसवीं, और छियालीसवीं कहाँ होगी, इटली में होगी। तो ये दोनों ही बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड इलेक्ट्रॉनिक एब्रा का परीक्षण कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो थ्री डी प्रिंटेड इलेक्ट्रॉनिक एब्रा अगर देखा जाए तो ये एक अगर देखा जाए ये कहलाती है वॉइस। वॉइस का मतलब अगर देखा जाए एक नाव टाइप की होती है, ये छोटा सा पानी का जहाज़ होता है। अब ये अगर देखा जाए थ्री डी प्रिंटिंग की सहायता से बना है। अब इसमें एक तो टाइम बचा और दूसरा अगर देखा जाए इसमें कॉस्ट भी क्या हो गई, काफ़ी ज़्यादा कम हो गई, तो समय और पैसा दोनों की बचत हुई। और इसके माध्यम से थ्री डी टेक्निक के माध्यम से एक नाव जैसा अगर देखा जाए जहाज़ बनाया गया, जिसे वॉइस या फिर इलेक्ट्रॉनिक एबरा भी कहा गया। अब इसका जो परीक्षण हुआ ये हुआ है कहाँ हमारा यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात में, तो ये हमें ध्यान रखना है यूएई। और यहाँ अगर देखा जाए तो ये इसमें लगभग अगर देखा जाए इसको चलाने के लिए 10 किलोवाट जो बैटरी होती है उतनी क्षमता की बैटरी इसमें लगी हुई है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में यूएसए के पैट टिलमैन अवार्ड, तो यूएसए यानी अमेरिका का एक अवार्ड है, पैट टिलमैन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो सम्मानित किया गया है तो ये सम्मानित किया गया है प्रिंस हैरी को, और ये कहाँ का है, ये अगर देखा जाए प्रिंस हैरी हैं इंग्लैंड के। और इन्होंने अगर देखा है 2014 में, यानी अगर देखा आज से 10 साल पहले अगर देखा जाए एक खेल शुरू करा था इनविक्टस। और इनविक्टस अगर देखा जाए युद्ध में जो युद्ध में घायल सैनिक होते थे उन घायल सैनिकों के लिए ये गेम शुरू करा था और 2014 में यानी 10 साल पहले करा था। अब ये इन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा। इसी के लिए अगर देखा जाए तो जो अमेरिका है, यूएसए है, उन्हें ये अवार्ड प्रदान किया है पैट टिलमैन अवार्ड। और ये मिला कहाँ है इन्हें? ये अवार्ड इन्हें मिला है लॉस एंजल्स में।
लॉस एंजल्स में ये पुरस्कार मिला है। और इसमें अगर देखा बाकी हमारे और भी कई ऑप्शन हैं, जैसे सुदर्शन पटनायक। तो सुदर्शन पटनायक अगर देखा जाए ये सैंड आर्टिस्ट हैं, यानी रेत में कला मूर्ति बनाते हैं। और इन्हें अगर देखा जाए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल चुका है, जो अंतर्राष्ट्रीय रेत मूर्तिकला चैंपियनशिप का गोल्ड अवार्ड है, रशिया में इन्हें मिला हुआ है सुदर्शन पटनायक को। और अगर बात आती है रोशनी नाडर, तो रोशनी नाडर को फ्रांस का सर्वोच्च पुरस्कार मिला है। और जेनी एपनवैग ये जर्मनी की पहली महिला है जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है। तो फिलहाल यहाँ बात चले पैट टिलमैन की, तो पैट टिलमैन मिला है प्रिंस हैरी को, और ये कहाँ के, इंग्लैंड के, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में एक वैज्ञानिक एक उत्पाद योजना किसने प्रारंभ की है? तो एक वैज्ञानिक एक उत्पाद योजना का जो प्रारंभ किया है ये किया है आई सी ए आर ने, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है आई सी ए आर। अगर हम हिंदी में बात करें तो यहाँ पर इसको बोलते हैं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। अब भारतीय जो कृषि अनुसंधान परिषद है, अब ये जो हमारा आता है ये आता है अगर देखा जाए तो ये आता है हमारा कृषि मंत्रालय के अंतर्गत। अब कृषि मंत्रालय के अंतर्गत है तो कृषि मंत्री भी आपको याद रखने हैं। कृषि मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। तो शिवराज सिंह चौहान अगर देखा जाए तो यहाँ पर इस समय अगर देखा जाए तो ये इसके केंद्रीय मंत्री हैं जो कृषि मंत्री हैं, और इसी ने एक वैज्ञानिक एक उत्पाद योजना भी शुरू करी है। और इस योजना में होगा क्या, सौ दिन में अगर देखा जाए, सौ वैज्ञानिक अगर देखा जाए तो सौ तरह के अगर देखा जाए जो बीज हैं उनकी किस्मों को बनाएंगे, उनका निर्माण करेंगे। तो सौ नए बीज बनाएंगे सौ दिन के अंतर्गत, और ये काम करेगा कृषि मंत्रालय। और उसने अगर देखा जाए उसके लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की बात आई है। और अगर बात आती है तो ये अगर देखा जाए योजना शुरू करिए इसके लिए एक वैज्ञानिक एक उत्पाद, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय प्राणी सर्वेक्षण द्वारा अरब सागर में खोजी गई स्क्वावेलस हीमा की नई प्रजाति का संबंध किससे है? तो ये अगर देखा जाए जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अगर देखा जाए इसका सर्वे करा है, और ये अगर देखा जाए ये एक डॉगफिश है, डॉगफिश शार्क, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, डॉगफिश शार्क है, शार्क है। और इसकी सूंघने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा है। और ये अगर देखा जाए इधर इस हिस्से में पाई जाने वाली अरब सागर में यहाँ पर काफ़ी बड़ी मछली है। और इसकी खास बात क्या है कि इसकी अगर देखा है जो रीढ़ की हड्डी है वो चिकनी पृष्ठीय है, यानी काफ़ी ज़्यादा चिकनी है, इसीलिए अगर देखा जाए इसकी मुख्य विशेषता है। और डॉगफिश की अगर देखा जाए, जैसे हमारे अगर देखा जाए जानवरों में कुत्तों में सूंघने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, ऐसे ही डॉगफिश में भी सूंघने की क्षमता सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में सिड पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो सिड पोर्टल अगर देखा जाए, सिड से आपको याद रखना है, ये अगर देखा जाए इसका मतलब है स्किलिंग।
Skilling India digital hub. अब ये इंडिया को स्किल अगर देखा है, इंडिया को स्किल देने की बात करती है तो स्किल मतलब कौशल, तो कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। और इसके अगर देखा है जो राज्य मंत्री हैं वो हैं जयंत चौधरी। तो जयंत चौधरी अगर देखा जाए तो कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं और इन्होंने ही सिट पोर्टल को लॉन्च किया है ताकि अगर देखा जाए जितने भी लाभार्थी हैं वो सभी अगर देखा जाए उनके पास में सारी सरकारी योजनाओं की जानकारी पहुंच सके, उसी के लिए skilling India digital hub launch की गई है योजना। तो गाइस ये थे हमारे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.